जो मुस्लिम बच्चे हैं उनको मदर्सों में जाना चाहिए, मदर्सों में बेतर एजुकेशन नहीं चाहिए, लेकिन मेरी जानकारी है कि आपने अपने बच्चों को स्कूल भेजा ही नहीं, आपने अपने बच्चों को घर में बठा के पढ़ाया हैं, जब मैंने अपने कर सकते हैं हस्ते हस्ते सिनिमा देख सकते हैं काटून देख सकते हैं तो हस्ते हस्ते बता यह पढ़ाई क्यों नहीं कर सकते हैं मैं 25-30 साल तक टीचर रह चुकी हूं तो मुझे हर वक्त यह सवाल था कि बच्चे हस्ते में क्यों नहीं पढ़ सकते और मैं जिस क्लास में भी ज बच्चे इसलिए जाते हैं कि उनके माता पिता कम से कम पांच वी कक्षा और छे कक्षा भी नहीं पड़े हुए रहते हैं छट वी कक्षा तो मेरा जो यह एक्जाम्पल है साब काश वोन मदार्सों के बच्चों के जिंदगी में होती तो सबसे पहले मैं ही कुछ रह जाती है उन मदार्सों को जो चलाने वाले लोग हैं जिन मुस्लिम महिलाओं के पास आप बार-बार मिलने जाती हैं वो लोग कहते हैं कि ये माधुरी लता हमारे यहां करके महिलाओं को बढ़काती हैं उनको कहते हैं घरों से बाहर निकलो आप उनको कहते हैं कुछ काम करो और आप उनको कहते हैं बच्चे पैदा मत करो साब मैं आपके तीन सवालों का इसी सीक्वेंस में जवाब दे उटके पहली बात तो यह है जिन मदार्सों को मैं खाना बजाती हूं, मेडिकल काम्स फ्री में करवाती हूं, उनको दवाईयां फ्री में देते हैं हम लोग और उनको रोजा के टाइम पर इफ़ार के टाइम पर भी हम काना बिजाते हैं, ब्लैंकेट्स देते हैं, खबडे सिलवाते हैं रेफिरिजरेटर्स देते हैं अलमेरे बिजाते हैं लेकिन आप चौंक जाएंगे, जब यह लोग हमसे कहते हैं, मा यह सब कर रहे हैं, लेकिन कहीं भी मत बताना हमारा मदार्शा का नाम क्या है, और हमारे बच्चे और हम कैसे दिखते हैं, क्योंकि मोहलों से हमको दरावनी चेतामने आते हैं, कि खबरदार आप बाहर से किसी से कोई मदद यह एक तरफ के सचाहिए हैं, और कोई मौलाना साब भी आई तो ऐसे हैं, कि कहते हैं कि अगर आप में से कोई आएंगे यहां पर, तो आपके टांग तोड़ देंगे, मेरे ही टीम मेंबर्स को बलते हैं, चुपचाप आप देना है, चुपचाप आपको महां से निकलना है अब आपकी दूसरी बात पर हम आएंगे, कि हम औरतों से यह नहीं कहते हैं, आप बच्चे पैदा मत करें, हम यह कहते हैं उनसे, आप कितनी भी बच्चों को पैदा करें, पांड़वों को पैदा करें, कोरवों को पैदा मत करें, कहते हैं हम साब उनसे, हम यह कहते हैं उन कि सिर्फ एक माही जान सकती है कि और एक मा की दर्द कि मा आप बच्चों को पैदा करो लेकिन देश के लिए नाज बनाई है उनके एक चोटा सा बच्चा जिसको पता तक नहीं है उसने क्यों इस धर्दी पर आया है वहां तक उसकी जिंदगी चली जाती है जहां पीछे लड़कियों के बारे में आप कहते हैं यहां तो सर्फ लड़कियां बेची जाती हैं सब एक पंदरा दिन की पहली की बात है एक लड़की मिडली से अपने ममा को अपने वालिदा को फोन करी थी है अधरबाद को ममा आप अभी दावत दे दीजे वहां पर अगर पैसे है त तो आपकी बेटी को 18 बार शादी हुई है यह सच्छा ही है साब 16 साल की लड़की को 17 साल की इंसान से शादी होता है अरब से क्या लड़की अपनी घर की लड़की भी लड़की नहीं होती यह मजब कहा से आया साब लड़की तो सभी की लड़की होती है मेरे भी दो लड़ लड़की को 21 साल तक शादी न करो, मैं अपनी लड़की को इतना अच्छा पढ़ा के बढ़ा करो, एक मा और एक मा के बीच में यह मजब नहीं आता साथ, सिर्फ लड़की, प्यार, अच्छे ससराल में जाए, एक शांदार, एक इजददार लड़के से ब्या करवाए, समंदे के हैं, जिनकी आवाज चार दिवारों से बाहर नहीं निकलती है, जो गरीबी में, दलदल में, दो बार, तीन बार, चार बार शादियां करवा देते हैं, क्योंकि वो पैसों से पीछे आठ या साथ बच्चों की खाना मेंती हैं उनको, तो कई लड़की बिक जाती ह साथ इसी घर में खाने लाने के लिए, आप जब इस रूप में आप बिंदी लगा के, रुद्राक्ष पहन के, मांग में संदूर भर के, मुस्लिम इलाकों में जाती हैं, उन गलियों में जाती हैं, तो घुस्ने देते हैं आपको? आठ साल से मैं खास करकर इसी मुसल्मान के गलियों में काम कर रही हूँ, एक बार भी, सच्चा ही आज मैं बयान कर रही हूँ, एक बार भी, एक मुसल्मान औरत या परिवार मुझसे ये नहीं कहा, कि आप कैसे आ सकते हैं, ऐसे नहीं आ सकते हाँ, अब मुझे सच बात करन पड़ेगा हमारे प्यारे असजी के लोग आते थे हमारे राशन का ब्तायां डूडेने के लिए को ने हिनों और टू वारत SIM ऑर इनके उर्थों के पास पूंगी दर समशने के लिए उनकी दुख समशने के बस इसलिए बच्चे को खाना मिले में लेके जाती है जंताम भिशन सवाल कुसने चाहते हैं? कोई लोग सवाल कुसने चाहते हैं? हैदराबाद के गुंडे और जितने भी लोग होते हैं वहापे जो गुंडगर्धि करते हैं उनसे लड़ने की हिम्मत आपने कहां से आती है ये मेरी हिम्मत अकेली का नहीं है इतने सालों से जो हिंदू और मुसलमान दोनों एक ही तरह से लड़ते आए मैं उनसे तो महान नहीं हूँ बच्चा वो ही शायद मुझे हिम्मत दिये है अगर यही सोचते जाएंगे इंसान तो क्या आज हम स्वतंत्र भारत देश में ऐसे बैटे वे दिखते किसी ना किसी को आगे बढ़ना चाहिए अगर वो मैं हूँ मैं आपको भाग्यशाली समझ रही हूँ